Hello friends, basic computer knowledge for us channel में आपका हार्दिक स्वागत है। अभी तक के वीडियो में आपने इफ़ स्टेटमेंट देखा था। आज के वीडियो में हम देखेंगे SWITCH स्टेटमेंट कैसे काम करता है और उसका एक प्रोग्राम बना के देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपको चैनल अच्छा लगता है और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल पर आइए। हमारे चैनल का नाम है basic computer knowledge for us. इस पे आने के बाद आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, पास में जो बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए। बिना देरी किए हम बढ़ते हैं SWITCH स्टेटमेंट पे। SWITCH CASE, SWITCH CASE का सेंटेंस देख लेते हैं पहले कैसे होता है। सबसे पहले हम स्विच जो कीवर्ड है वो लिखेंगे, उसके बाद में पेरेंथेसिस में वेरिएबल लिख देंगे कोई भी, और कर्ली ब्रेसेस जो है वो स्टार्ट कर देंगे। और इसमें हम CASE लिखेंगे, CASE, CASE के बाद में हम लिखेंगे वैल्यू, जो भी वैल्यू होगी वो। फिर जो भी स्टेटमेंट है वो लिखेंगे, स्टेटमेंट वन टू थ्री फोर जो भी जितने भी होते हैं वो लास्ट में सेमीकोलन लगाएंगे। और स्टेटमेंट खत्म होने के बाद में हम लिखेंगे ब्रेक। ये हमारा जनरल सेंटेंस रहेगा। ये CASE हमारे कितने भी हो सकते हैं, हम्म, मर्जी उतने कर सकते हैं। और लास्ट में हम लिख देंगे हम डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट में भी हम कोई स्टेटमेंट लिख देंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, जनरली जो हमारी जो वैल्यू होगी SWITCH CASE में, जो वेरिएबल की वैल्यू होगी वो, और CASE में हम जो वैल्यू लिखेंगे वो, अगर वो दोनों इक्वल होती है तो, तो वो स्टेटमेंट रन हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं स्टेटमेंट वन, ये स्टेटमेंट टू और ये स्टेटमेंट थ्री हो जाएगा, और लास्ट में हो जाएगा स्टेटमेंट फोर। तो दोस्तों अगर जो स्विच में हमने वैल्यू लिखी है वो और CASE जो है जिसमें स्टेटमेंट वन है उसकी वैल्यू इक्वल होती है तो स्टेटमेंट वन रन होगा, उसके बाद में ब्रेक से जो SWITCH स्टेटमेंट है वो ब्रेक हो जाएगा और उससे हम बाहर आ जाएंगे। ऐसे ही हम अगर स्टेटमेंट टू अगर वैल्यू उसकी सही है तो उसमें जाएगा, ब्रेक से बाहर आ जाएंगे। थ्री में है तो सही है तो उसमें चल जाएंगे और ब्रेक से बाहर आ जाएंगे। अगर तीनों केस की जो वैल्यू है वो SWITCH स्टेटमेंट के वेरिएबल से मैच नहीं करती है तो बाय डिफ़ॉल्ट में जो डिफ़ॉल्ट है वो स्टेटमेंट रन हो जाएगा, मतलब कि स्टेटमेंट फोर, और ऑटोमेटिकली ब्रेक हो जाएगा स्टेटमेंट, मतलब कि प्रोग्राम से हम बाहर आ जाएंगे, मतलब SWITCH CASE से बाहर आ जाएंगे और आगे का जो प्रोग्राम वो रन होने लग जाएगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम की तरफ। इसे मैं हटा देता हूँ, प्रोग्राम लिखते हैं। तो दोस्तों प्रोग्राम हमारा है write a program to input colour code and print name of the colour. तो जो भी हम कलर लिखेंगे उसका एक कोड होगा और जो हमने लिखा है उसका क्या नाम था वो हमें प्रिंट करना है। तो बिना देरी किए हम बढ़ते हैं प्रोग्राम की तरफ। पहले मैं प्रोग्राम टाइप कर लेता हूँ। तो दोस्तों हमने कोड टाइप कर लिया है। स्टार्ट से हम देखते हैं कि कोड में क्या हो रहा है। ये देखिए, सबसे पहले import Java util dot scanner, हमने जो भी पैकेज होता है स्कैनर वो हमने लगा रखा है। फिर हमने क्लास लिखा color code, color code नाम की हमने एक क्लास बनाई है। फिर हमने इसमें static public void main, main नाम का एक फंक्शन बनाया है और इस पर हमने करेक्टर टाइप का एक सी एच वेरिएबल लिया है और लास्ट में सेमीकोलन लगाया है। उसके बाद में हमने स्कैनर जो क्लास हमने है उसका एक ऑब्जेक्ट बनाया है एस नाम से, स्कैनर एस बराबर new scanner system dot in. तो हमने एस नाम का एक ऑब्जेक्ट बनाया है स्कैनर क्लास का और हमने एक मैसेज प्रिंट करवा दिया system dot out dot print L N print enter colour code. इसके बाद में हमने जो भी सी एच करेक्टर वेरिएबल लिया था उसमें हमने इनपुट करी है value C H equal to S, जो कि एक स्कैनर क्लास का एक वेरिएबल है, एस नाम का ऑब्जेक्ट है, एस नाम का ऑब्जेक्ट है, एस डॉट।
उसके बाद में हमने सी एच जो है वेरिएबल उसमें इनपुट वैल्यू करवाई है। एस नाम का जो ऑब्जेक्ट है स्कैनर क्लास का, next char at zero, char at zero मतलब कि हमने एक ही वैल्यू ली है, कोई स्ट्रिंग वैल्यू नहीं ली है, इसके लिए हम एक वैल्यू के लिए हम कैरेट यूज करते हैं। उसके बाद में हमारा जो SWITCH स्टेटमेंट है, स्विच, इसमें हमने जो वैल्यू इंसर्ट की थी सी एच वेरिएबल में, वो हम लिख देंगे सी एच, और इसमें हमने CASE जो है वो डिक्लेयर कर दी है, CASE आर, ये स्मॉल आर है, फिर हमने CASE कैपिटल आर, चाहे स्मॉल हो या कैपिटल आर हो, अगर हमने आर इंसर्ट किया है तो system dot out dot print L N क्या प्रिंट हो जाएगा, रेड कलर। आर इंडिकेट करता है रेड कलर को। ऐसे ही जी जो है वो इंडिकेट करेगा ग्रीन को, और बी जो है वो इंडिकेट करेगा ब्लू को। अगर इन तीन के अलावा हम कोई भी और करेक्टर दबाते हैं, प्रेस करते हैं, इंसर्ट वैल्यू करते हैं सी एच में, तो ये बाय डिफॉल्ट जो वैल्यू है वो आ जाएगा other colour which is not define, मतलब कि इनके अलावा आपने कोई कलर डिफाइन किया हुआ है। तो आइए हम इसका प्रैक्टिकल इसको रन करके देखते हैं। सबसे पहले हम इधर आएंगे जावा में, फिर हम इसको कंपाइल करेंगे। कंपाइल करने के लिए जावा सी, हमारी फाइल का नाम था color code डॉट जावा, इसे कंपाइल हो जाएगा। इसको रन करने के लिए होता है जावा color code, एंटर कर देंगे। फिर एंटर color code, तो color code हम दे देते हैं कैपिटल बी, फिर एंटर करेंगे। एंटर करते ही क्या हुआ, ब्लू कलर। दोबारा रन करते हैं इसको और स्मॉल बी डालते हैं, तो इस बार भी क्या हुआ, ब्लू कलर। फिर हम रन करते हैं, इस बार हम कलर डालते हैं आर, तो है रेड कलर। फिर करेंगे रन, जी डालते हैं तो ग्रीन कलर। फिर रन करेंगे, इस बार हम कुछ और डालते हैं, पी कर देते हैं, तो ये other colour code which is not define. हमने तीन ही कलर डिफाइन किए थे, इसके अलावा हमने डिफाइन नहीं किया था, तो ये रन हो रहा है। तो ये जनरल सा सेंटेंस था। SWITCH CASE है, SWITCH CASE में हम CASE लिखेंगे। CASE में जो भी स्टेटमेंट, जो CASE की वैल्यू होगी वो और SWITCH की वैल्यू होगी वो अगर मैच करती है तो वो स्टेटमेंट रन होगा, अगर मैच नहीं करता है तो डिफ़ॉल्ट जो वेरिएबल है, डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट वो रन हो जाएगा। इसके अलावा एक गौर करने वाली बात है दोस्तों, सभी स्टेटमेंट में हमने ब्रेक लगाया है, डिफ़ॉल्ट में हमने नहीं लगाया है, क्योंकि डिफ़ॉल्ट जो वेरिएबल, डिफ़ॉल्ट जो CASE है वो सबसे लास्ट में ही आता है, उससे पहले हम लगा नहीं सकते, तो इसमें ब्रेक की आवश्यकता नहीं है। बाकी में ब्रेक लगाने की आवश्यकता है। अगर आप ब्रेक नहीं लगाएंगे तो।
वन बाई वन रन होते रहेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको चैनल अच्छा लग रहा है, वीडियो समझ में आया है, तो आप हमारे चैनल पर आइए। हमारे चैनल का नाम है basic computer knowledge for us, और इसे सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। तो आज के वीडियो में हमने SWITCH CASE में कैसे हम वैल्यू इंसर्ट करते हैं और इसको कैसे यूज में लेते हैं हमने सीखा है। और अगर आपको फिर भी किसी भी तरह की कोई डाउट होता है, कोई समस्या आती है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।